जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2024 में लगने वाले पहले सूर्य ग्रहण के बारे में, जो कि 8 अप्रैल 2024 को लगने जा रहा है। यह किस समय और कहां-कहां दिखाई देगा, सूतक काल का समय क्या होगा, राशियों पर प्रभाव क्या होगा, सूर्य ग्रहण के दौरान क्या करें क्या नहीं, और गर्भवती महिलाओं पे क्या इसका प्रभाव पड़ने वाला है, गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानियां इस सूर्य ग्रहण के दौरान अपनानी होंगी, इसकी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में हम आप लोग को देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर अभी तक आपने Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। चलिए जानते हैं साल 2024 के लगने वाले पहले सूर्य ग्रहण की संपूर्ण जानकारी। तो आपको बता दें कि भारतीय समय अनुसार साल 2024 का जो पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को लगने जा रहा है, उसका सही समय होगा 8 अप्रैल की रात को नौ बजकर एक मिनट पे शुरुआत हो जाएगी इस सूर्य ग्रहण की, और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति देर रात दो बजकर दो मिनट पे हो जाएगी। बात करें यह सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, तो यह सूर्य ग्रहण कनाडा, मध्य अमेरिका, दक्षिण America, England, Ireland, Norway, Panama, रूस, स्पेन, आर्कटिक और अटलांटिक व पैसिफिक महासागर में दिखाई देगा। इसके अलावा यह सूर्य ग्रहण पश्चिमी यूरोप, मैक्सिको, उत्तरी अमेरिका, नीदरलैंड, क्यूबा, ग्रीनलैंड में दिखाई देगा। जिस समय यह सूर्य ग्रहण लगा होगा उस समय भारत में रात होगी, जिस वजह से यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। भारत में दिखाई न देने की वजह से इस सूर्य ग्रहण का जो सूतक काल होगा वो भारत में मान्य नहीं होगा। लेकिन जिन जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वहां सूतक काल माना जाएगा। सूतक काल सूर्य ग्रहण के ठीक 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है, जो कि ग्रहण के साथ यानी सूर्य ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। बात करें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो दोस्तों सूर्य ग्रहण लगता है तो इस दौरान कुछ नियमों का पालन करना जरूरी रहता है, क्योंकि इसका प्रभाव हर किसी के जीवन पर पड़ता है। खासकर गर्भवती को महिला को इस समय खास सावधानियां बरतनी होती है, क्योंकि ग्रहण का सीधा प्रभाव गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ता है। इसलिए सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को भगवान का ध्यान करना चाहिए, मानसिक जाप करना चाहिए, धार्मिक ग्रंथों का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से उनके मन में नकारात्मक विचार नहीं आएंगे और नकारात्मक विचार मन में लाना भी नहीं है, किसी प्रकार का क्रोध नहीं करना है, टेंशन नहीं लेना है।
इस दौरान आपको भूल कर भी चाकू, कैंची जैसे नुकीली चीजों के इस्तेमाल से बचना है। ग्रहण शुरू होने से पहले स्नान कर लेना है और जब ग्रहण समाप्त हो तब पुनः पानी में गंगाजल मिलाकर स्नान अवश्य करना चाहिए। ग्रहण समाप्ति पर यथाशक्ति दान दक्षिणा भी अवश्य करना चाहिए। इससे ग्रहण का जो बुरा प्रभाव होता है वो कम होता है। बात करें राशियों पर प्रभाव की, तो यह जो 8 अप्रैल को साल 2024 का जो पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, इस दिन सोमवती अमावस्या होगी और चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि के दिन यह सूर्य ग्रहण लगेगा। यह सूर्य ग्रहण मीन राशि और रेवती नक्षत्र में लगने जा रहा है, इसलिए इस राशि के जातक और इस नक्षत्र में जो जन्मे जातक हैं उनको विशेष सावधान रहने की जरूरत होगी, क्योंकि यह सूर्य ग्रहण आपको ज्यादा प्रभावित कर सकता है। आपकी बुद्धि भ्रमित रहेगी, इस समय आपके निर्णय भी गलत हो सकते हैं, आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है। इसके अलावा आपके लाभ में कमी आएगी, आपको आर्थिक परेशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है, तो आप संभल कर रहें। बात करें सूर्य ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के उपाय क्या है, तो सूर्य ग्रहण के दौरान ही मनीश्वर का नाम ले, साथ ही गायत्री मंत्र और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहें। ऐसा करने से ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव आप पर नहीं पड़ेगा। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला अपने पास एक नारियल रखे, फिर ग्रहण खत्म होने के बाद इस नारियल को बहते हुए जल में प्रवाहित कर दे। इससे ग्रहण का प्रभाव समाप्त हो जाता है। वहीं सूर्यग्रहण समाप्त होने के बाद सूर्यदेव की पूजा करें और उनके मंत्रों का जाप करें। मान्यता है कि ऐसा करने से कैरियर में उन्नति होती है। इसके अलावा सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए आप आदित्य हृदय स्रोत का भी पाठ कर सकते हैं। इस दिन आप गेहूं, लाल चंदन, गुड़ और लाल फूल का दान करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। सूर्य अष्टकम का पाठ करें। इस पाठ को करने से रोग और ग्रह दोष से मुक्ति मिलती है। आप सूर्य चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये मैंने संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में आप लोग को दी। 8 अप्रैल 2024 को लगने वाला साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण से जुड़ी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.